टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट structures जैसे do ever, while V I N G, after V I N G, by V I N G, V one object, before V I N G, get object V three, V I N G plus won't help, इन सभी शब्दों का प्रयोग अलग-अलग तरीके से किया जाता है। बस इन सभी शब्दों को रट लीजिए, इसके बाद फिर सेंटेंस बनाना, अंग्रेजी बोलना, काफी अलग-अलग तरीके के आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। V I N G plus won't help, इसका मतलब है कि कुछ नहीं होगा। अब कुछ नहीं होगा किस सेंस में, जैसे कोई मदद नहीं करेगा, कोई हेल्प नहीं करेगा, इस प्रकार से। तो इसका स्ट्रक्चर होता है, सबसे पहले v4 आएगा, जो आप जेरंड फॉर्म भी आप बोल सकते हैं, जेरंड। इसके बाद वांट प्लस हेल्प, इसे कि नथिंग विल हेल्प, कोई मदद नहीं करेगा, कुछ नहीं होगा। जैसे सिर्फ खेलने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि खेलना जो है प्लेइंग, ये तुम्हारा मदद नहीं करेगा। तो ओनली प्लेइंग won't help, वहां जाने से कुछ नहीं होगा, वहां जाने से कोई मदद नहीं होगा, कुछ नहीं होने वाला है, नथिंग विल हैपन। तो गोइंग देयर won't help. गाली देने से कुछ नहीं होगा, मतलब गाली देने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जब तुमने, जब तुम्हारा उसने पैसे लिया और वो नहीं दे रहा है तो गाली देने से कोई फायदा नहीं है। तो एब्यूजिंग won't help. तो इससे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं, कुछ नहीं होगा मतलब कोई फायदा नहीं होगा, कुछ मदद नहीं मिलेगा, इस सेंस में। do ever, और इसका मतलब है कभी तो, इसे do ever plus V one, इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। अब इसका यूज कब करते हैं, इसे डू समथिंग, कुछ कीजिए, आफ्टर कमिंग आउट टाइम, मतलब समय निकाल कर कुछ करना। जब आप समय निकाल कर कुछ करते हैं, इससे आपके पास टाइम नहीं है, आप बहुत बिजी रहते हैं, लेकिन मैंने कहा कभी तो उससे बात कर लिया कीजिए, कभी तो वहां जाया कीजिए, कभी तो सुबह में टहला कीजिए। तो समय निकालकर जब आप कोई काम करते हैं तो वहां पर आप इससे प्रयोग करेंगे। इसे कभी तो उससे बात कर लिया करो, आप किसी को कह रहे हैं सेकंड पर्सन को, तो do ever talk to him. कभी तो किताब पढ़ लिया करो, do ever read the book. ऐसे घर में काफी ज्यादा ये बातें होती है, इससे बोलते हैं ना कभी तो पढ़ लिया करो, कभी तो सही भाषा बोल लिया करो, कभी तो चुप रहा करो, ऐसे बोलते हैं। तो कभी तो मुझसे मिल लिया करो, do ever meet मी। तो यहाँ पर ऐसे आप सेंटेंस बनाएंगे। स्ट्रक्चर ये रहा, यूज करना है इस सिचुएशन में, और इसका मीनिंग रहा कभी तो।
After plus V I N G और इसका मतलब है के बाद। जैसे आप प्रयोग करते हैं सेंटेंस, इसके बाद भी सेंटेंस और बीच में आफ्टर आएगा, मतलब कंजंक्शन के रूप में यूज करेंगे। एक्शन आफ्टर एक्शन, कोई काम के बाद कोई काम करना इस सेंस में। इसे मैच खेलने के बाद वो बाजार जाएगा, पहले मैच खेलेगा, मैच खेलने के बाद बाजार जाएगा। खेलना और जाना, काम करने के बाद फिर दूसरा काम करना। He will go to market after playing the match. तो after playing the match, after के बाद यहाँ पर जो सेंटेंस लिखा हुआ है इसको आसानी से समझने के लिए आप आफ्टर के साथ v4 और ऑब्जेक्ट अगर लिख दें तो ये बेहतर होगा कि आप समझ जाएंगे तुरंत। मैं खाना खाने के बाद ऑफिस जाऊंगा, I will go to office after eating food. देखिए आफ्टर के बाद यहाँ पर v4 है और ये ऑब्जेक्ट हो गया। प्रिया खाना पकाने के बाद किताब पढ़ रही है, Priya is reading the book after cooking food. After cooking food, खाना पकाने के बाद। तो इससे आप प्रयोग करेंगे सेंटेंस में जब भी आप कोई काम करने के बाद कोई काम करेंगे उसमें, या कोई काम करने के बाद आप कोई काम करते हैं उसमें भी आप प्रयोग करेंगे, या कोई काम करने के बाद आपने कोई काम किया वहां भी आप करेंगे, लेकिन वहां पर ज्यादातर आफ्टर प्लस v4 के जगह पर हैविंग V3 प्रयोग किया जाता है। By plus V I N G, इसका मतलब है कि कोई काम कर कर, जैसे लिख कर, पढ़ कर, दौड़ कर, जाकर, हंस कर, बोलकर, इस तरीके से सेंटेंस होगा सबसे पहले, इसके बाद फिर बाय और बाय के बाद v4 और उसके बाद कोई ऑब्जेक्ट होगा। अब इसका यूज करते हैं डिपेंडेंट ऑन समथिंग, किसी भी चीजों पर आप डिपेंड हो जाते हैं, जैसे कि हमारा रोजी रोटी चलता है तो मैं कोई काम करता हूँ। आप कह सकते हैं कि कोई चाय पी, चाय बेचकर घर चलाता है, कोई ये काम करके ये करता है, तो किसी भी काम पर डिपेंडेंट होना वहां पर आप बोलते हैं। इसे पत्र लिखकर तुम पैसे कमाते हो, तो तुम डिपेंडेंट किस पर हो? पत्र लिखने पर। तो you earn money by writing a letter. वो चाय बेचकर पैसे कमाते हैं, तो वो पैसे कमाता है, ही अर्न्स मनी चाय बेचकर बाय सेलिंग टी। ऐसे प्रयोग करेंगे बाय के साथ v4, इसके बाद ऑब्जेक्ट। वे लोग अखबार बेचकर बाइक खरीदा, they bought a bike by selling the newspaper. तो इसे आप प्रयोग करेंगे अलग-अलग तरीके से। अगला है before plus V I N G और इसका मतलब है के पहले। इसे sentence before V four plus object. Before action, कोई काम करने से पहले आपने क्या किया। जैसे नाश्ता करने के पहले मैंने चाय पिया।
I took a tea before doing breakfast. उससे बात करने के पहले वो यहाँ आया। He came here before talking to him. अब दो थर्ड पर्सन है, एक तो ये है उससे और दूसरा है ये। ये है सेंटेंस में सब्जेक्ट और ये सेंटेंस में है ऑब्जेक्ट। अंग्रेजी सीखने के पहले वो नौकरी लिया, पहले नौकरी हो गया उसका, उसके बाद उसने अंग्रेजी सीखा। He took a job before learning English. अंग्रेजी सीखने से पहले या अंग्रेजी सीखने के पहले। While plus V I N G और इसका मतलब है के समय। अब इसका यूज समझिए कैसे करना है। यूज करते हैं कि टू एक्शंस इन वंस, एक बार में दो काम होना, एक समय में दो काम होना, वहां पर करते हैं। प्रयोग करते हैं। स्ट्रक्चर देखिए, सेंटेंस होगा वाइल के साथ फिर v4 लगाते हैं। इसे किताब पढ़ने के समय वो मुझे तंग करता है, तो दो काम एक सा-, एक साथ हो रहा है। तो ही डिस्टर्ब्स मी, वो मुझे तंग करता है, वाइल रीडिंग द बुक, किताब पढ़ने के समय। अब यहाँ पर है कि किताब पढ़ने के समय यहाँ पर पढ़ मैं रहा हूँ और डिस्टर्ब तुम कर रहे हो, यहाँ पर दो पर्सन है। कहीं पर क्या होता है, एक ही पर्सन दो काम कर रहा होता है एक ही समय में। इसे सोने के समय मैं टीवी देखता हूँ, तो मैं बेड पर लेटा हुआ हूँ और मैं टीवी देख रहा हूँ, तो दो काम एक साथ हो रहा है। I watch TV while sleeping या वाइल लाइंग भी आप बोल सकते हैं, मतलब कि आप लेटे हुए हैं तो लाइंग। खाने के समय वो गाना सुनता है, खाना भी हो रहा है और गाना सुनना भी हो रहा है, दो काम हो रहा है। He listens a song while eating, while eating मतलब खाने के समय, तो इसे आप बोल सकते हैं। अब V1 प्लस ऑब्जेक्ट जो बताते हैं, इसे पढ़ो, लिखो, गाओ, हंसो, दौड़ो, अंग्रेजी बोलो, अंग्रेजी में बात करो, ऐसे बोलते हैं। तो इसका यूज करते हैं दो जगह पर, जहां पर आप ऑर्डर देते हैं वहां पर, जहां पर आप किसी को अनुमति देते हैं वहां पर, जहां पर आप और भी हैं जो कि आप रिक्वेस्ट करते हैं जहां पर, वहां पर भी है। आप किसी को परमिट करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, अलाउ करते हैं, वहां पर भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इसे पत्र लिखो, आपने ऑर्डर दे दिया, राइट अ लेटर। अंग्रेजी सीखो, आपने रिक्वेस्ट कर लिया भाई अंग्रेजी सीखो। जब पर आप रिक्वेस्ट करते हैं ना, तो उससे रिक्वेस्ट जहां पर सेंटेंस होगा रिक्वेस्ट का, उससे पहले आप प्लीज लगा लेते हैं, और प्लीज का हिंदी होता है कृपया, जहां पर कि आप पोलाइटली रिक्वेस्ट करते हैं, आगे से आग्रह करते हैं। अंग्रेजी में बात करो, टॉक इन english, यहाँ मत थूको, डोंट स्पीट हियर. अगर आप बोल रहे हैं कि आप किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि कृपया यहाँ मत थूकिए, तो प्लीज डोंट स्पीट हियर, तो इससे आप प्रयोग करेंगे। I hope you are getting this. आगे है Get plus object plus V3, मतलब लिखवा लो, किसी से काम करवाना के सेंस में करते हैं। Get ऑब्जेक्ट V3, पत्र लिखवा लो, Get the letter written, कमरा साफ करवा लो, Get the room cleaned, सड़क बनवा लो, Get the road built, कपड़े खरीदवा लो, Get the clothes bought. तो यहाँ पर ऐसा प्रयोग कर सकते हैं जब आप किसी से कोई काम करवाते हैं, पत्र लिखवा लो, ये करवा लो, वो करवा लो, ऐसे आप बोल सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.